सर जी Boards आ गए, है ना। 19 तारीख से अगर मैं बात करूं तो हिंदी का पेपर है, 22 फरवरी को इंग्लिश का पेपर है, 27 फरवरी को अपना बोले तो Chemistry का पेपर है। तो ओवरऑल अगर मैं बात करूं तो ज्यादा टाइम है नहीं इधर उधर वक्त वेस्ट करने का, है ना, इधर उधर टाइम वेस्ट करने का कि सर मैं ये करूं क्या, सर मैं वो वाले क्वेश्चन करूं क्या, कुछ नहीं करता हूं मैं, कोई नई बुक उठाता हूं उसके क्वेश्चन लगाने लगता हूं, है ना। तो दोस्त अगर आपको ये लग रहा है कि मैंने एनसीईआरटी के क्वेश्चन करूं या नहीं करूं, या कर लिए हैं तो उसके बाद कौन से और क्वेश्चंस करने हैं, है ना, क्या सर एनसीईआरटी बहुत है क्या? अगर इनकेस आपने कंप्लीट कर लिया, 90% जनता ने एनसीईआरटी भी नहीं करी है, अगर एनसीईआरटी कंप्लीट कर लिया तो सर कौन से और क्वेश्चंस हैं जो मुझे लगाने चाहिए? तो इन सारे डाउट में आज मैं आपको सॉल्व कराने वाला हूं, है ना। तो सुनिएगा, सबसे पहले इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, साझा करना, क्योंकि मैं बहुत सारी इंफॉर्मेशन देने वाला हूं छोटे से टाइम में। तो सुनो, सबसे पहले अगर तुम्हें लग रहा है कि सर एनसीईआरटी इनफ नहीं है, तो मैंने यहां पे जो वेबसाइट खोल रखी है सीबीएसई की ऑफिशियल वेबसाइट है, एक बारी उनकी वेबसाइट में आपको प्रूफ दिखाना चाहता हूं कि वो लोग कौन सी बुक्स प्रिस्क्राइब करते हैं ना। जैसे डॉक्टर होता है, डॉक्टर मेडिसिन प्रिस्क्राइब करता है तो हम पक्के वही मेडिसिन लेने जाते हैं, है ना। ऐसे ही यहां पे जो सीबीएसई बुक रिकमेंड करेगी वहीं से क्वेश्चन पेपर देगी, है ना। तो देख लेते हैं, उसके लिए आप आ जाइए एकेडमिक वेबसाइट पे। खजाना है ये खजाना, तुम लोग कभी खोलते ही नहीं हो तुम लोग। अच्छा इंस्टाग्राम पहले ही होम पेज पे क्या पड़ा है, इंस्टाग्राम है, व्हाट्सएप है, रेडिट है, और पता नहीं कौन कौन से ऐप डाल रखे हैं। काम का कुछ नहीं है सर, मुझे काम से क्या मतलब, आ जाएंगे जितने। तुम्हारा अगर यही मकसद है कि 100 में से अगर मैं Chemistry की बात करूं तो 70 में से सर 35-40 नंबर आ जाए, तो भैया 35-40 सबके आ जाएंगे, जो पढ़ेगा जो नहीं पढ़ेगा, है ना। थोड़ी सा एक्स्ट्रा एफर्ट मारना है, 65, 66, 67, 68 उस वाली कैटेगरी में लाना है। जिंदगी में थोड़ा सा भीड़ से अलग खड़ा होना है तो भैया अभी ही टाइम है। अगर तुम्हें भीड़ से अलग खड़ा नहीं होना है तो तुम्हें लग रहा है कि यार ठीक है सर, हम भी जो भीड़ है सबके आ रहे हैं तो हमारे भी उतने आ जाएंगे। अगर इस वाले तुम माइंडसेट से चलोगे ना जिंदगी भर, अरे सब कर रहे हैं तो हम भी कर रहे हैं, तो भैया वहीं फंसे रह जाओगे, वही भेड़ चाल में फंसे रह जाओगे। वो जो चल रहती नहीं है कि सब चरने जा रहे हैं तो हम भी चरने जा रहे हैं। तो यही एक मौका है अपने आप को स्टैंड आउट करने का, अपने आप को भीड़ से अलग करने का। अभी भी वक्त है, अभी नहीं तो भैया फिर छोड़ दीजिए। तुम बोलोगे सर क्या सिर्फ बोर्ड पेपर मेरा अच्छा नहीं होगा सर, तो, तो आप तो डरा रहे हो फालतू में कि मेरा बोर्ड पेपर अच्छा नहीं हुआ तो जिंदगी में कुछ नहीं होगा। बोर्ड पेपर से ना एक तुम्हारा जो सेल्फ एस्टीम होता है, जिसको एक और वर्ड होता है सेल्फ कॉन्फिडेंस, तो सेल्फ एस्टीम बोल लो या सेल्फ कॉन्फिडेंस बोल लो, वो अगर इतनी छोटी उम्र में लो हो गया ना तो दोस्त बहुत तकलीफ होती है आगे जाके। मेरे खुद के दोस्तों के बहुत सारे एक्सपीरियंस है, इसलिए मैं बता रहा हूं। आ जाइए इधर, क्वेश्चंस करने हैं सर, कौन सी बुक प्रिस्क्राइब करूं है, आ जाइए सीबीएसई क्या बोलती है वो दिखाता हूं। इधर देखना, सबसे पहले आप जाओ करिकुलम पे, है ना, तुम 23-24 वाले हो, मैंने करिकुलम खोल लिया।
करिकुलम पे आके क्लास इलेवन ट्वेल्थ वाले हो, इसमें आ जाइए और यहाँ मैं कुछ भी, मान लो मैंने अपना ही सब्जेक्ट खोला केमिस्ट्री, इसमें वो सारी इंफॉर्मेशन देते हैं, मुझे अभी तुम्हें सारी इंफॉर्मेशन नहीं देनी है, आप आ जाइए नीचे इधर, ये सिलेबस विलेबस सब कुछ दे रखा है, बहुत बढ़िया बढ़िया यहाँ पे प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट लिखा हुआ है, जनरल गाइडलाइंस लिखी हुई है जो आपको बिल्कुल भी नहीं पढ़नी है, ठीक है, ये सारी चीजें पूरी लिखी हुई है प्रॉपर से। अब थोड़ा सा नजर डालिएगा, डॉक्टर के पास गए, प्रिस्क्राइब्ड सर बता दीजिए कौन सी मेडिसिन लेनी है, फटाफट से ले ली। Prescribed books according to CBSE, chemistry part one published by NCERT, chemistry part two published by NCERT. तो एनसीईआरटी के सबसे पहले थ्योरी सिर्फ एनसीईआरटी के क्वेश्चंस, हाँ क्वेश्चंस का जो मैं बता रहा हूं उतने क्वेश्चन अगर तुमने लगा लिए ना, फिर जो मैंने क्रीम लेयर वाली बातें करी है वहां अगर नहीं आए तो आ जाना, मैं यहीं मिलूंगा, मैं कहीं नहीं जा रहा, मैं यहीं हूं, सालों से हूं, सालों तक रहूंगा, ठीक है। आ जाओ इधर। सबसे पहले आपने एनसीईआरटी के इंटेक्स्ट क्वेश्चन लगाने। इंटेक्स्ट मतलब देखो दो होते हैं, एक होता है एग्जाम्पल, एक होता है इंटेक्स्ट। एग्जाम्पल तो विद सॉल्यूशन दे रखा होता है, वो तो तुम वहीं सॉल्व कर लोगे। इंटेक्स्ट कर लिए सर, मैंने इंटेक्स्ट लगा लिए बहुत बढ़िया तरीके से। उसके बाद आप जाओगे एक्सरसाइज वाले क्वेश्चन पे, लिखते हुए चलना। सबसे पहले इंटेक्स्ट, उसके बाद एनसीईआरटी के क्वेश्चन, एनसीईआरटी एक्सरसाइज वाले इतने हो गए, इतने हो गए, क्योंकि इन्होंने बोला है तो सबसे पहले मैं वो करूंगा। अगर इतना हो गया फिर गूगल पे डालना है, या तो तुम्हारे पास होगा, नहीं तो गूगल पे डाल लो, पैसा खर्च करने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल पैसा खर्च करने की जरूरत नहीं है, तुमने जितना पैसा खर्च करना था कर लिया। इधर आ जाओ शांति से। अब आप गूगल पे डालोगे एनसीईआरटी एग्जाम्पलर, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर, जो पहला लिंक आएगा ये वाला ncert.nic.in करके है ना, इसको खोलिएगा और यहां पे आपको दिखेगी एग्जाम्पलर प्रॉब्लम। ये बहुत लोगों को तो पता ही नहीं है कि मास्टर ये ऐसा भी कुछ होता है क्या। यहां पे आ जाओ क्लास ट्वेल्थ पे, सबका है मैथ्स है ना, मैं सबका बता दे रहा हूं, फिजिक्स, बायोलॉजी, केमिस्ट्री, ठीक है। इतने अगर तुमने इतने भी क्वेश्चन लगा लिए ना, अगर तुम्हें सिर्फ केमिस्ट्री की मैं बात करूं, चलो कौन सा चैप्टर खोलना है, तो मैं ऑर्गेनिक में डर लगता है, चलो मैंने aldehyde ketones and carboxylic acid खोला, भाई साहब इसके तुमने अगर ये वाले क्वेश्चन लगा लिए, इतने प्यारे क्वेश्चन है, इतने प्यारे, एनसीईआरटी इंटेक्स्ट हो गया, एनसीईआरटी एक्सरसाइज भी हो गया, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर कर लो, तुम्हारी 80 टू 85% तैयारी समाप्त हो गई है। चिल करके तुम नाच सकते हो अभी, अगर तुम्हें तुम्हारी इतनी तैयारी तो नाचो, अगर इतनी तैयारी है। अगर तुमने इतना भी कर लिया फिर भी तुम्हें लग रहा है कि मास्टर मुझे और क्वेश्चन करने हैं, ये बहुत क्वेश्चन है भाई, ये बहुत क्वेश्चन है, चलता रहेगा। लो मैं तुम्हें बिल्कुल एंड में दिखा दे रहा हूं, कहां पे पचास, पचास क्वेश्चन दे रखे हैं, ठीक है, ये तो इसके आंसर वांसर है, पचास क्वेश्चन दे रखे हैं, मोर देन इनफ है यार, इतने में तो तुम्हारा दिमाग फट जाएगा, तुम कर लोगे।
सर आपने तीन चीजें बता दी, इन टेक्स्ट बता दी, एक्सरसाइज बता दी, एग्जाम्पलर बता दी। सर और क्वेश्चन करने हैं, दिल नहीं मानना, दिल है कि मानता नहीं, दिल मांगे मोर, तो मैं बोलूंगा आजा फिर इस वेबसाइट पे वापस आजा, इसी वेबसाइट पे वापस आजा। सैंपल पेपर लगा लिए, सैंपल पेपर लगा लिए। सर कौन कौन से साल के लगाऊं, कोविड के बाद के लगा ले, इक्कीस बाईस के लगा ले, बाईस तेईस के और तेईस चौबीस अपने वाले तो लगाने ही है, वो तो मैंने भी करा दिए हैं सारे, लगा लिया, इतना कर लिया। सर और करना है, सर और, और करना है, क्वेश्चन बैंक में आजा, Class-12 पे आजा, Class-12 की Chemistry पे आजा। सर ये पब्लिकेशन वो पब्लिकेशन, पापा पैसे दे दो, पापा हजार रुपए की बुक आ रही है, पापा आठ सौ रुपए की बुक आ रही है। वो लोग तुम्हें इतना पागल बनाते हैं, पागल तो मैं बहुत बहुत मतलब ऐसा बहुत प्यारा वर्ड यूज कर, कर रहा हूं मैं तुम्हारे लिए पागल, क्योंकि वो पागल नहीं है, तुम जो हरकतें करते हो वो उससे भी गिरी हुई है। वो लोग तुम्हें ऐसा फंसाते हैं ना, वो लोग यही क्वेश्चन, यही जो क्वेश्चन है, दो क्वेश्चन उधर से उठाए, दो क्वेश्चन इधर से उठाए। अरे मेरे खुद घर वाले जो हैं, मेरी, अ, जो मैं नाम नहीं लूंगा, लेकिन वो पब्लिकेशन में ही काम करते हैं, ठीक है, उसी में कंटेंट वॉन्टेंट में ही है, क्यूसी करते हैं वो, उनका ही ये जो शब्द है, मैं उन्हीं के शब्द बोल रहा हूं, वही ये काम करता है। दो क्वेश्चन इधर के उठाए, दो क्वेश्चन उधर के उठाए, और वो बहुत प्रेस्टीजियस पब्लिकेशन है। दो क्वेश्चन इधर के, दो क्वेश्चन उधर के उठा दिए, चिपका दिए, तुम्हें लग रहा है क्या बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन है। अरे मूर्खों, क्वेश्चन यही है, क्वेश्चन एग्जाम्पलर के हैं, क्वेश्चन ये रहे, ये रहे, ये रहे क्वेश्चन। सर ऐसे तो क्वेश्चन कभी हमने देखे ही नहीं, क्योंकि वो तुम्हें पब्लिकेशन में मिले हैं, फ्री वाले में कहा। तुम लोगों का वही है ना कि थोड़ा सा अगर पैसा दे दिया तो मजा आ जाता है। अब तुम्हें डाउट आ रहा है कि सर आपने बहुत सारी चीजें बता दी, आपने क्वेश्चन बता दिए, कौन कौन से क्वेश्चन बता दिए, NCERT in text, NCERT exercise, NCERT exemplar, sample paper, फिर मैंने यहाँ पे एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी करा दिए, देख रहे हो यहाँ पे मैंने तुम्हें एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी करा दिए। सर मिले कहां से? इधर से मिले, पीछे आ जाओ, पीछे आ जाओ फटाफट। कहां पे थे? क्वेश्चन बैंक में इधर। और भी करने हैं तो यहाँ पे एडिशनल क्वेश्चन प्रैक्टिस भी है, इस बार तो दो दो सेट दे रखे थे, इतना बहुत है, इतना बहुत है, इससे ज्यादा क्वेश्चन करने की जरूरत है नहीं। मैंने आपको बता दिया, लिख लो एक भी नंबर अगर इधर से तुम लोग इतना लगा के चले गए ना, एक भी नंबर इधर से उधर हो जाए ना, आ जाना। फिर एग्जाम 27 फरवरी को, 27 फरवरी की शाम को इसी टाइम खड़ा हुआ मिलूंगा तुम्हारे सामने और दिखा रहा हूं जब पेपर से सॉल्व कराऊंगा, हर साल कराता हूं। इतने क्वेश्चन लगा ले बस, अब फालतू बुक्स बुक्स में खर्चा नहीं करना है। अब आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट बात आज के सेशन की कि दोस्त अगर तुम्हारा अभी भी प्रिपरेशन जो है वो डामाडोल है, बहुत खस्ता चल रही है। सर थोड़ा बहुत ही आता है, फिफ्टी परसेंट आता है, सिक्सटी परसेंट आता है, ट्वेंटी परसेंट पे सर फंसा हुआ हूं, बिल्कुल भी नहीं आता है। तो दोस्त हमारा जो बैच है बीस दिसंबर से पूरा फुली फ्लेजेड फॉर्म में शुरू होने वाला है। बहुत सारे एनरोलमेंट आ गए हैं, बहुत सारे बच्चे आ गए हैं, सिर्फ थोड़ी सी वैकेंसी बची है। तो मैं बोल रहा हूं अगर लेना है ले लीजिए, अगर टॉपर वाले रास्ते में जाना है चलेंगे साथ में मिलके, क्योंकि नाम ही है संकल्प। साथ में जब संकल्प ले ही लिया है तो भाई साहब आगे तक चलते हैं, है ना। जब तक एग्जाम खत्म नहीं होगा उस बैच में अपन बने हुए चलेंगे। तो कहां मिलेगा मास्टर? आप इधर आ जाइए, अड्डा 24/7 डालना है ना। एक नया मैं टैब खोलता हूं, अगर ऐप है तो ऐप से भी कर सकते हो, नहीं तो आप अड्डा 24/7 डालिए, ये वेबसाइट आएगी, इसको खोलिएगा और इधर ऑल कोर्सेज में जाके, ऑल कोर्सेज में जाके के ट्वेल्व स्कूल वाले हो तुम लोग, और क्लास ट्वेल्थ में आ जाना। ये है, ये है मेरे पास, इतना कर लो। जो मैंने तुम्हें क्वेश्चंस बताए थे ना, वो उनमें से भी मैं छाट के तुम्हारे क्वेश्चन कराऊंगा। क्या क्या मिलेगा, पीवाईक्यूज, एमसीक्यूज, मतलब सब कुछ ही है। और उससे पहले ये जो बैच है इसके मैं पहले फीचर्स बता देता हूं। इधर तुम्हें लग रहा होगा कि सर पागल बना रहे हो, कौन ही शुरुआत से स्टार्ट करेगा। अरे हम करेंगे, हम लोग शुरुआत से पढ़ाएंगे। देख रहे हो, हेलो एल्केन्स हेलो वरीज, बीस तारीख से शुरुआत है, मैं शुरू कर दूंगा। जितने साथी आ गए हैं उतने आ गए हैं। छह सौ, मतलब छह सौ वैकेंसी है, जिसमें से सिर्फ और सिर्फ मैं बोलूं तो टेन परसेंट बचा हुआ, टेन टू फाइव परसेंट, वो भी अभी हाल फिलहाल में खत्म हो जाएगा। ठीक है, तो जब से मैं वीडियो बना रहा हूं तब से चौबीस घंटे हैं, जब तक तुम देखोगे तब तक मुझे पता नहीं, तो जितना जल्दी हो जाए उतना जल्दी देख लीजिए। अभी मैं बैच में एनरोल करना दिखाता हूं, तो ये देख रहे हो सब बिल्कुल शून्य से पढ़ाऊंगा, हेलो एल्केन्स, अल्कोहल, फिनॉल, और ये तो मैं अपना दिखा रहा हूं क्योंकि मुझे अपने चैप्टर्स पता है। Same goes with all subjects also, चाहे वो फिजिक्स है, चाहे मैथ्स है, चाहे बायोलॉजी है या फिर इंग्लिश है। हर एक जो मेरे साथी है, हर एक जो फैकल्टी है, वो आपको शून्य से ही पढ़ाएंगे। अब आपके हाथ में है, पढ़ना है, शिद्दत से पढ़ना है, मेहनत करना है, साथ में मेहनत करनी है तो आ जाइए, नहीं तो यार वही भीड़ का पात्र बनना है, पैंतीस चालीस नंबर लाने हैं, फिर तो यार उसके लिए फिर तुम्हें कुछ करने की जरूरत नहीं है। ऐसे भी बैठ जाओगे ना, सीबीएसई पैंतीस चालीस नंबर ऐसे ही दे देती है सबको कि जा खुश रह, क्योंकि वो लोग तुम्हें भीड़ का हिस्सा बनाना चाहते हैं, तुम लोग भीड़ का हिस्सा बन जाओगे। अब वो जो ऊपर वाली क्रीम लेयर में आना है, थोड़ा सा अलग दिखना है, थोड़ा सा लाइमलाइट में आना है, क्योंकि अगर इतनी छोटी उम्र पे लाइमलाइट में आ गए तो दोस्त फिर यहां से ना ऊपर ही है, यहां से नीचे कुछ नहीं है। तो समझ लो, दिल की बात मैं बता रहा हूं, बचपन वाली जो तुम मेरे जो दोस्तों वाली जितना भी एक्सपीरियंस मुझे था मैंने आपको आप तक पहुंचा दिया है। बाकी अब आप लोगों के हाथ में है, मीडियोक्रिटी के साथ जाना है, भीड़ के साथ जाना है या स्टैंड आउट करना है, आप पे डिपेंड करता है। ठीक है, आ जाइए इधर, फटाफट से बैच एनरोल कर लीजिए। क्या करना है, बाय नाउ करना है। अभी के लिए एक हजार उन्नीस दिखा रहा है, डिस्काउंट चल रहा है। मैं एक छोटा सा कोड, कौन सा वाला, हाँ ये वाला काम कर रहा होगा, ये कोड यूज कर लीजिएगा, वाई सेवन एट सेवन।
इसके साथ क्या होगा कि पहले तो ये तुम्हारा नौ सौ पिचानवे का हो गया, ठीक है, कुछ भी नहीं है, नौ सौ पिचानवे तुम्हें पीसीएमबी इंग्लिश पाँच सब्जेक्ट मिल रहे हैं। अगर मैं अपनी बात करूँ दो सौ रुपए में मैं तुम्हारी पूरी दो सौ रुपए के अंडर, दो सौ रुपए के अंदर एक सौ निन्यानवे में मैं तुम्हें पूरी केमिस्ट्री कवर करा रहा हूँ Boards की। कोई है? ऑफलाइन में जाओगे, ऑफलाइन छोड़ो, आज अगर तुम शाम को निकलोगे ना, दो सौ रुपए ऐसे फेंक फेंक के आते हो तुम लोग, पिज्जा खाएँगे, गोलगप्पे खाएँगे, मोमोज खाएँगे और साथ में एक बढ़िया सी चाय पियेंगे, खत्म हो गए दो सौ। उतने में मैं तुम्हें पूरी केमिस्ट्री और ऐसे ही सारा कुछ मिलके ये तुम्हें कराने वाले हैं, ठीक है। तो कितने का है? 995 का। फटाफट से ज्वाइन कर लो। अगर तुम्हारा मन है कि सर हम मुझे ये नहीं करना है, मुझे सिर्फ और सिर्फ केमिस्ट्री में दिक्कत हो रही है सर, सिर्फ और सिर्फ केमिस्ट्री का बता दीजिए, तो उसके लिए भी मैं तो बोलूँगा कि भाई संकल्प ही ज्वाइन करो। लेकिन अगर सिर्फ और सिर्फ तुम्हें केमिस्ट्री चाहिए तो भैया इधर आ जाइए, वो भी है, फिजिक्स भी है, मतलब इंग्लिश भी है, फिजिक्स भी है, केमिस्ट्री भी है। अगर आपको सिर्फ केमिस्ट्री करना है तो वो भी आप बाई कर सकते हैं, उसका भी आपके लिए ऑप्शन है। वही same goes with code also, Y seven eight seven code use करेंगे तो मेरे साथ जुड़े रहेंगे, पर्सनल मेंटरशिप से जुड़े रहेंगे, वो पड़ेगा आपके लिए 600 में। और इसमें बस ये है कि यहाँ पे मैं आपके लिए पर्सनली अवेलेबल रहूँगा हर टाइम के लिए, twenty four seven, one two one, चाहे कॉल्स या फिर Telegram मेल, हर जगह अवेलेबल रहूँगा। अब आपके डिपेंड है, अगर आपकी खस्ताहालत सिर्फ और सिर्फ केमिस्ट्री में है तो आप ये ले सकते हैं। बाकी मैं सजेस्ट करूँगा कि आप वो जो मेरा संकल्प बैच है वही same code Y seven eight seven, ताकि आप मेरे से जुड़े रहो, उसके लिए आप कर सकते हो। तो आई होप दिस हेल्प्स. बाकी अभी मौका है, कर लीजिए, इसके बाद तो फिर रिग्रेट ही रिग्रेट है कि कर लिया होता, ये कर लिया होता, फिर तो मरते दम तक यही रहता है, है ना, कि अरे यार काश देख लिया होता, काश पढ़ लिए होते, काश साथ में मेहनत कर ली होती, काश टॉपर बनने का संकल्प ले लिया होता। बैच 20 दिसंबर 2 बजे से स्टार्ट हो रहा है, क्लासेस डेली चलेंगी। आप पे डिपेंड करता है संकल्प टॉपर का लेना है या संकल्प भीड़ का लेना है। बने रहिए चैनल पे। Thank you so much, all the best.